हम स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग exercise six point one and first exercise है आपका जो ट्रायंगल चैप्टर का। तो फर्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन फर्स्ट करते हैं। तो आपने अभी दो कंसेप्ट आपने पढ़ा था, ट्रायंगल्स अभी स्टार्ट हुआ था। तो फर्स्ट आपका था एग्जिम था six point one, S A S congruence rule, है ना। सेकंड था थ्योरम सिक्स पॉइंट वन था A S A rule, okay. तो इसी दो पे हमने डिस्कस किया था, इसी इसी दो रूल पे बेस्ड आपका ये पूरा एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन है। तो स्टार्ट करते हैं। Question number first, question number first क्या कर रहे हैं देखो, in quadrilateral A B C D कहता है A C equal to A D and A B bisects angle A, यानी ए देखो A B C D quadrilateral है जिसमें ए सी और ए डी इक्वल है, और कहता है एंगल ए को, एंगल ए है, कहता है एंगल ए को ए बी बाइसेक्ट कर रहा है। तो बाइसेक्ट एंगल को बाइसेक्ट करने का मतलब क्या हुआ कि एंगल ए को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, हाफ एंगल ऊपर हो जाएगा और हाफ एंगल नीचे हो जाएगा, ओके। यानी एंगल सी ए बी और दूसरा एंगल है डी ए बी, ये दोनों इक्वल होगा, यानी ए एंगल एंगल क्या इक्वल होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ए बी क्या है, एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है। अब कहता है so that triangle A B C and triangle A B D are congruent, ठीक है। यानी ये ट्रायंगल, ये दो ट्रायंगल जो है आपको ए बी सी है, दूसरा क्या है ए बी डी, ये दोनों ट्रायंगल क्या है कॉन्ग्रुएंट है, इसे प्रूफ करनी है, ठीक है। अब या तो एस ए एस रूल से हम प्रूफ करेंगे या तो ए एस ए से, ठीक है। तब जो यूज होगा उसका यूज करेंगे। सेकेंड क्वेश्चन कर रहा है what can, what can you say about B C and B D, कहता बताओ बी सी और बी डी के बारे में आप क्या जानते हो, यानी किस तरह का रिलेशन है ये बतानी है, ठीक है। तो ये पहले हम लोग क्या करें, इसे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं। जैसे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होगा then C P C T का यूज करके, सी पी सी टी का यूज करके हम बता देंगे दोनों में कैसा रिलेशन है, ओके। अब देखो बेटे, चूँकि अब देखो अगर जैसे कॉन्ग्रुएंट हुआ, सी पी सी टी क्या कहता है कि कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स आर इक्वल, तो ट्रायंगल ए बी सी में बी सी और ट्रायंगल ए बी डी में बी डी एक कॉरस्पॉन्डिंग साइड है, दोनों इक्वल हो जाएगा जैसे कॉन्ग्रुएंट होगा। तो इस तरह से बी सी और बी डी क्या इक्वल प्रूफ हो जाएगा, इक्वल है, है ना। कहते हैं कि इस बी सी और बी डी के बारे में क्या कहना चाहते हैं, दोनों क्या इक्वल है, ओके। तो पहले आते हैं हम लोग इसे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं, ट्रायंगल ए बी सी को, दूसरा ट्रायंगल ए बी डी को। अब सिंपल है, देखो बेटा डायग्राम में समझ जाओ। अब देखो बेटा आपका दो ट्रायंगल है ए बी, देखो पहला है ए बी सी डी, यही है ना। इस ट्रायंगल में, और दूसरा ट्रायंगल नीचे वाला है ए बी डी। अब इस दो ट्रायंगल में क्या क्या इक्वल है, देखो इस ट्रायंगल में ट्रायंगल ए बी सी में ए सी और ट्रायंगल ए बी डी में ए डी इक्वल है। फिर आए ट्रायंगल ए बी सी में ए वाली एंगल और ट्रायंगल ए बी डी में ए वाली एंगल इक्वल है। ओके, ए और ये दोनों एंगल इक्वल है। फिर देखो ट्रायंगल ए बी सी में ए बी और ट्रायंगल ए बी डी में भी ए बी, ये कॉमन है, ए बी ए बी क्या दोनों में कॉमन है। तो क्या हो गया बेटे, दो क्या क्या है, यानी दो साइड और इंक्लूडेड एंगल इक्वल है। ध्यान दो, देखो बच्चे क्या क्या है, देखो इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं ए बी सी में, तो इसमें ए वाली साइड और ए वाली साइड, यही ना, ये तो दोनों में दोनों साइड। इस ट्रायंगल में नीचे वाला ट्रायंगल में क्या है, इस वाले में कि ए वाली साइड और ए वाली साइड, ठीक है, और इस दोनों साइड के बीच इंक्लूडेड एंगल क्या है, यानी ट्रायंगल ए बी सी में ए वाली साइड और ए वाली ए वाली साइड का इंक्लूडेड एंगल ए वाली एंगल है। इस ट्रायंगल में क्या है, ए वाली साइड और ए वाली साइड के बीच इंक्लूडेड एंगल कौन, ए वाली एंगल है, ये दोनों एंगल इक्वल है। तो क्या होगा, टू साइड्स और इंक्लूडेड एंगल इक्वल है, तो कौन सा रूल यूज करेंगे, S A S rule use कर लेंगे। Two sides and included angle अगर इक्वल है दो ट्रायंगल में, तो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ओके, तो हम प्रूफ कर लेते हैं, बस इसी का प्रेजेंट करनी है, कुछ है नहीं इसमें। यानी इस ट्रायंगल में ए बी सी में ए सी, इस ट्रायंगल में ए डी इक्वल है। फिर देखो ट्रायंगल ए बी सी में ए बी, ए बी और ट्रायंगल ए बी डी में ए बी, ये कॉमन है। और ट्रायंगल ए बी सी में ए वाली एंगल और ट्रायंगल ए बी डी में ए वाली एंगल इक्वल है। तो क्या हो गया बच्चे, टू साइड्स, ए वाली साइड और ए वाली साइड, इस ए बी सी में दो साइड्स है और उसका इंक्लूडेड एंगल ये है। इस वाले ट्रायंगल में भी ए वाली साइड और ए वाली साइड है ना, और इंक्लूडेड एंगल ये है, यानी two sides and included angle equal है दोनों ट्रायंगल में। तो हम कहेंगे S A S congruence rule से कॉन्ग्रुएंट कॉन्ग्रुएंट हो गए ये दो ट्रायंगल। बस इसी को लिख दो आप। ओके, लिख रहे हैं हम लोग। ओके, आपका सिक्स पॉइंट वन है चैप्टर। ओके, तो कर लेते बेटे। डायग्राम बना हुआ, तो मैं डायग्राम नहीं बना रहा हूँ, डायरेक्ट कर रहा हूँ मैं। ओके, या बनाना चाहो तो बना लो, क्या दिक्कत है। ओके, देखो क्वेश्चन नंबर क्या है, फर्स्ट डायग्राम आपको इस तरह से। ओके ओके, ऐसे ट्रायंगल। ओके, ये थोड़ा सा और बढ़िया से बना लो। हम्म, ओके, अब क्या है देखो, ए बी ए सी है, ये डी है। ओके, <clears throat> आपको क्या क्या दिया हुआ है कि ए सी ए डी के इक्वल है और ए बी दोनों में कॉमन है, और ए बी क्या है, एंगल ए का बाइसेक्टर है, तो आधा एंगल इधर ए और हाफ एंगल ए इक्वल होगा। ठीक है, यानी ए एंगल और एंगल क्या है, इक्वल है। तब देखो लिखेंगे, आपको क्या गिवन है बेटा, लिख दो, given that, given that, uh, A C equal to A D, ठीक है, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन। सेकंड इन्फॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, A B bisects, A B bisect angle A, A B जो है एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो देयरफॉर क्या हो जाएगा, देयरफॉर हो जाएगा बेटा, हम्म, कि, कि ए वाली angle and A C A C A B, इस एंगल क्या नाम है, angle C A B equal to हो जाएगा, और इस वाले एंगल क्या नाम है, angle D A B, D A B equal है। ओके, अब क्या करनी है, prove that, prove that, proof क्या करनी है, triangle A B C congruent है ट्रायंगल ए बी डी का, ये प्रूफ करनी है फर्स्ट में। सेकेंड में कह रहा है, सेकेंड में क्या कह रहा है देखो, सेकेंड में कह रहा है आपका what can you say about, say about B C and B D. Hmm, तो what, what can you say about, uh, B C and B D, B C and B D. Okay, तो क्या आपको दिया हुआ और क्या प्रूफ करना लिख लिया। अब हम प्रूफ करते हैं फर्स्ट ये वाली पार्ट प्रूफ करते हैं हम लोग, अब प्रूफ करते हैं फर्स्ट। ओके, कहते हैं इन जिस दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना वो ट्रायंगल लेके चल रहे हैं हम लोग। In triangle A B C and triangle A B D, A B D. अब इस दो ट्रायंगल में देखो क्या क्या इक्वल है। ओके, तो क्या देखो बच्चे, ट्रायंगल ए बी सी में ए सी और ट्रायंगल ए बी डी में ए डी इक्वल है, है ना। क्या है, A C equal to A D, ये आपको क्या गिवन है। फिर, फिर इस ट्रायंगल में देखो बच्चे, हम्म, क्या है, इस ट्रायंगल में ए वाले एंगल और इस ट्रायंगल में ए वाले एंगल इक्वल है, क्योंकि एंगल ए को ए बी बाइसेक्ट कर रहा है। ए बी क्या कर रहा है, ये पूरा एंगल ए है, ये पूरा क्या एंगल ए है, इसको बाइसेक्ट कर रहा है कौन, ए बी। तो दोनों एंगल इक्वल, ए वाले एंगल ए वाले एंगल क्या इक्वल है। तो ऊपर वाला एंगल का नाम है एंगल सी ए बी, है ना, ये जो लिखा हुआ ये, ये ठीक है, angle, angle C A B equal to angle नीचे वाला D A B, D A B equal है, ए बी क्यों इक्वल है, लिखेंगे since A B bisects angle A, okay. और लास्ट में क्या है, लास्ट में जो ये, ये जो ए बी है ये दोनों में कॉमन है, दोनों ट्रायंगल में ए बी, ए बी क्या है, देखो ए बी इसमें भी है, ए बी इसमें भी है, ओके। तो ए बी इक्वल टू क्या है, ए बी है, क्या लिखेंगे, कॉमन है, कॉमन है। तो देयरफॉर क्या हो गया, देयरफॉर दो साइड्स, देखो ध्यान दो बेटा, two sides and included angle, दूसरे ट्रायंगल में भी टू साइड्स और इंक्लूडेड एंगल इक्वल है, तो लिखेंगे therefore triangle A B C okay congruent है ट्रायंगल ए बी डी का, ओके। किस रूल से लिख दो, by S A S rule से कॉन्ग्रुएंट हो गया, ओके बेटे। एक मिनट, हम्म, लिख देंगे by S A S rule से कॉन्ग्रुएंट हो गया, ओके बेटे। तो फर्स्ट प्रूव्ड हो गया, क्या हो गया, फर्स्ट पार्ट प्रूव्ड हो गया कि A triangle A B C and triangle A B D क्या कॉन्ग्रुएंट है, किस रूल से, साइड एंगल साइड रूल से। सेकेंड में क्या रहा है, सेकेंड में क्या कर रहा है कि बी सी और बी डी के बारे में बताइए क्या है। अब देखो बेटे, जैसे ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा तो देखो तो बी सी और बी डी में क्या रिलेशन होगा, देखो क्या है, क्योंकि हम अब जस्ट हमने प्रूव किया, since triangle A B C congruent है इसका ट्रायंगल ए बी डी का, ये कॉन्ग्रुएंट है, अभी जस्ट हमने प्रूफ किया, यानी ऑलरेडी हमने प्रूव किया है फर्स्ट पार्ट में, नहीं प्रूव किया है। ओके, जैसे कॉन्ग्रुएंट होता है दो ट्रायंगल तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड इक्वल हो जाता है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल भी इक्वल होता है। तो आप देखो बेटे ट्रायंगल ए बी सी में बी सी के कॉरस्पॉन्डिंग कौन सा साइड है, ट्रायंगल ए बी डी में ए वाली साइड है, तो देयरफॉर क्या हो गया, B C equal to B D हो गया बाय सी पी सी टी से बोलते हैं, यानी सी पी सी टी मतलब क्या होता है, यानी corresponding parts of congruent triangle है ना, सी मतलब कॉरस्पॉन्डिंग, पी मतलब पार्ट, और ए सी मतलब होता है कॉन्ग्रुएंट, और टी मीन्स ट्रायंगल। यानी जब दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होता है तो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल हो जाता है, यानी कॉरस्पॉन्डिंग साइड इक्वल हो जाता है एंड कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाता है। ओके, तो हमने कॉरस्पॉन्डिंग साइड इक्वल कर दिया, इस साइड के कॉरस्पॉन्डिंग साइड के बी डी है, तो B C equal to B D हो, ठीक है। ये आप, आपका क्वेश्चन था, बताओ B what can you say about B C and B D के बारे में क्या कहना चाहते हो, तो दोनों इक्वल है, दोनों क्या है इक्वल हो गया। ओके बेटे, इस तरह फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, कुछ नहीं था इसमें। ओके ठीक है, जो क्या क्या हुआ था देखो, पहले वाला ट्रायंगल में क्या था, ट्रायंगल ए बी सी में थे ए वाली साइड और ए वाली साइड, और इंक्लूडेड एंगल क्या है, ए वाली एंगल, इस दोनों साइड का इंक्लूडेड एंगल है। फिर दूसरे ट्रायंगल का ए वाली साइड और ए वाली साइड, ठीक है, और इंक्लूडेड एंगल क्या है, ए एंगल है, इक्वल है दोनों में, यानी ए वाली साइड इसके इक्वल है, ए तो कॉमन है और ए एंगल इस एंगल के इक्वल है, तो क्या हो गया, टू साइड्स और इंक्लूडेड एंगल इक्वल है, तो इसलिए कॉन्ग्रुएंट हो गया। ओके बेटे, ओके ओके, तो ये क्वेश्चन खुद से करो, देन क्लियर हो जाएगा। ओके।